इस वीडियो में अपन ये चर्चा करेंगे कि सर ये कोर्स होता है कंप्यूटर अप्लाई ऑनलाइन का शायद आपको दिखाई दे रहा होगा। आपको वो कोर्स चूज़ करना पड़ेगा जो आपके पोस्ट के लिए एलिजिबल है। उसके सर्च बॉक्स में अपार आईडी सर्च करोगे। अगर आपने इसमें रजिस्ट्रेशन कर दिया, Step by step Form भरना बताऊँगा। Hello hello students, this is MD Saini और स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका Mission High Nursing Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। बच्चों के बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं GMCH Nursing officer रिक्रूटमेंट के जो क्वालिफिकेशन रखी है उसमें कंप्यूटर कोर्स से लेकर। मैंने हालाँकि इससे पहले दो वीडियो बना चुका और उसमें भी आपको जस्टिफाई करने की कोशिश की, आपके सवालों के जवाब देने की कोशिश की, लेकिन फिर भी स्टूडेंट्स के बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं, मैं व्हाट्सएप पर जवाब दे देते परेशान हो गया। अब इस वीडियो में अपन ये चर्चा करेंगे कि सर ये कोर्स होता है कंप्यूटर कौन सा तो होगा वो अपन चर्चा कर चुके हैं कि CCC+ जो कोर्स है वो कैसे हम मिले हमारे को, कैसे रजिस्ट्रेशन होए, कैसे हमारे पास सर्टिफिकेट आए। तो इस वीडियो में आपको Step by step Form भरना बताऊँगा कि निलिट के वेबसाइट पर, जो गवर्नमेंट की वेबसाइट है, वहाँ जाकर आप कैसे Form भर सकते हैं और कैसे आपके पास CCC+ का जो सर्टिफिकेट है वो आपको मिल सकता है, ताकि आप नर्सिंग ऑफिसर जो GMCH रिक्रूटमेंट करने वाला है दिसंबर तक या नेक्स्ट ईयर तक, तो उसमें आप एलिजिबल हो जाएँ। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप GMCH चंडीगढ़ में नर्सिंग ऑफिसर बनने का सपना देखे हुए हैं तो, तो इसमें अपन Step by step कंप्लीट चर्चा करेंगे, कैसे आपको Form भरना है, कैसे आपको वहां पेमेंट करना है, कैसे आपको Form का प्रिंट आउट मिलेगा और कैसे आपको एग्जाम देना है। चलो पहले वीडियो की शुरुआत से पहले मैं बता दूं, जो बच्चे पहली बार आज वीडियो पर आए, चैनल पर आए, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को दबा लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ साथ लेक्चर वीडियो भी मिलती रहती है, क्योंकि one stop solution for all nursing exams के लिए Mission High Nursing Notes का आप हमारा एप्लीकेशन भी प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। चलो अपन Form भरने के process से पहले अपन को यह जानना होगा कि देखिएगा, पहले मैं बेसिकली बता दूँ क्वालिफिकेशन की अपन चर्चा कर रहे थे GMCH में जो क्वालिफिकेशन रहे उसमें कौन-कौन एलिजिबल है, थोड़ा सा मैं ब्रीफली आपसे ये थोड़ा सा चर्चा कर लेता हूं ना। तो क्वालिफिकेशन की बात करूं तो देखो इसमें जीएनएम कैंडिडेट भी है जो एलिजिबल है पहली बात तो, लेकिन जीएनएम के साथ में वन ईयर का एक्सपीरियंस हो सकता है, इट्स नॉट क्लियर, लेकिन जैसे रिक्रूटमेंट आता है वैसे वन साल का एक्सपीरियंस दिया हुआ है इसमें, जो उसका सैंक्शन पोस्ट आई थी उसमें GNM plus one year experience, okay. इसके अलावा सर, इसके अलावा बीएससी नर्सिंग जो कैंडिडेट कर चुके वो, वो भी क्या है, एलिजिबल है। इसके अलावा सर एमएससी नर्सिंग जो कर चुके वो भी एलिजिबल है, और जो पोस्ट बीएससी कर चुके वो भी क्या है इसमें एलिजिबल है। तो ये चारों कैंडिडेट जो ये कोर्स किए हुए हैं वो एलिजिबल है। लेकिन यहां पर साथ में आपका कंप्यूटर का क्वालिफिकेशन भी इन्होंने ऐड किया है, और कंप्यूटर का जो पहले थी नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट GMCH में staff nurse के नाम से थी, लेकिन वह नोमेनक्लेचर चेंज हुआ, पूरा सेंट्रल गवर्नमेंट के हिसाब से रूल्स, रूल्स जो रिक्रूटमेंट के वो लागू हुए, लेकिन फिर भी GMCH वालों ने ये क्वालिफिकेशन के साथ साथ उन्होंने कंप्यूटर तो अपने साथ रख ही लिया कि ये क्वालिफिकेशन भी होना चाहिए। और यूटी यानी कि चंडीगढ़ में जितनी भी वैकेंसीज होती है सभी में कंप्यूटर की क्वालिफिकेशन वहां पर अनिवार्य है। तो कंप्यूटर की पहले जब अपना नर्सिंग का जो staff nurse पोस्ट थी वो क्या थी सर? वो थी ग्रुप सी में। किस में थी पहले ये? ग्रुप सी में। और ग्रुप सी होने की वजह से वहां थोड़ा क्वालिफिकेशन कंप्यूटर में बीसीसी और ट्रिपल सी कोर्स वैलिड थे, ये चलते थे। लेकिन अभी जो इसका नाम क्या हो गया सर? अभी नाम हो गया नर्सिंग ऑफिसर। और नर्सिंग ऑफिसर जैसे ही नाम हुआ तो अपना जो ग्रुप है वो भी क्या चेंज हो गया, बी हो गया। और ग्रुप बी में आते ही सैलरी बढ़ गई, एक तो पैसे बढ़ गए, है ना, सत्तर अस्सी हजार रुपये, अस्सी हजार इनिशियल सैलरी हो गई। और इसके साथ इन्होंने क्वालिफिकेशन भी इसकी जगह पर क्या कर दिया सर, ट्रिपल सी प्लस कर दिया, जो 126 आवर का कोर्स है। कितना सर? 126 आवर्स का। पहले ये 80 आवर्स का होता था लगभग, ठीक है। तो इस तरह से चेंज हुई चीजें। अब आपको जरूरत है किसमें सर? ट्रिपल सी प्लस वाले कोर्स का सर्टिफिकेट लेना। इसके अलावा जो पहले जो रिक्रूटमेंट का पीडीएफ आता था, इसके अलावा इन्होंने ये तो किसके थ्रू कर रहे हैं सर? ये तो अपन कर रहे हैं नीलिट की बात कर रहे हैं, एन आई नीलिट की जो वेबसाइट होती है गवर्नमेंट अप्रूव्ड वेबसाइट है, इसके थ्रू। लेकिन इसके अलावा इन्होंने एक और क्वालिफिकेशन कंप्यूटर में ये दिया था कि आप नीलिट के साथ साथ में जो आईएसओ 2015 कुछ सर्टिफाइड इंस्टीट्यूट्स है उनसे अगर आपका किसी भी तरह का सर्टिफिकेट किया हुआ हो कंप्यूटर का, डिग्री हो, डिप्लोमा हो, तो वो भी एलिजिबल है। उसमें कौन कौन सा आ जाता है सर? एडीसीए हो गया, डीसीए हो गया, पीजीडीसीए हो गया, ठीक है। इसके अलावा भी और कोई ऐसा कोर्स जिसका ड्यूरेशन 126 आवर्स से ज्यादा हो तो you can eligible, you are, you will eligible for the post of nursing officer in GMCH recruitment. अब देखो ये है तो भी आप एलिजिबल है, पहली बात तो आपका है तो जैसा कि पहले रिक्रूटमेंट हुए, लेकिन इस बार का फ्रेशर रिक्रूटमेंट आएगा तब ही पूरी चीजें 100% तो क्लियर होगी। तो आप संशय में ना रहें। वैसे मेरे हिसाब से 99.99% एलिजिबल है, लेकिन सबसे ज्यादा सेफ आपका नीलिट के थ्रू है। तो नीलिट के थ्रू कैसे आपको कंप्यूटर यानी कि ट्रिपल सी प्लस के लिए एप्लीकेशन आवेदन करना है, वो यहां पर मैं Step by step आपको कंप्लीट process बताऊंगा। तो आपको क्या करना है, Step by step process complete NIELIT का Form भरने के लिए मैं आपको लेकर चल रहा हूं नीलिट की वेबसाइट के ऊपर। और नीलिट की वेबसाइट पर चलकर ही अपन है जो इसका Form भरेंगे। ये मेरे सामने गूगल क्रोम का पेज खुला हुआ है। आप यहां पर गूगल क्रोम में क्या टाइप करोगे, गूगल क्रोम में टाइप करो NIELIT student, NIELIT student, N I E L I T, NIELIT और स्टूडेंट टाइप कर दो, और कुछ नहीं करना आपको, क्योंकि आप एक स्टूडेंट हो भी, नर्सिंग ऑफिसर तब बनोगे।
जब इसमें आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ये करने के बाद में आपको सबसे ऊपर जो वेबसाइट आ रही निलिट स्टूडेंट निलिट एजुकेशन, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और इस इंटरफेस को आने के बाद में आपको यहीं से क्या करना है, अप्लाई करना है। ये कुछ इंफॉर्मेशन थी तो इसको छोड़ो, आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करोगे और स्क्रॉल डाउन करने पर आपको एक लिंक दिखाई देगा, एक बटन मिलेगा जहां पर आपको क्लिक करते हुए रजिस्ट्रेशन के लिए फॉर्म अप्लाई करना है। वो आपको यहां पर अप्लाई ऑनलाइन का शायद आपको दिखाई दे रहा होगा। यहीं से आपको क्या करना है, ट्रिपल सी प्लस आपके कोर्स जो कि GMCH में एसेंशियल क्वालिफिकेशन है उसके लिए रजिस्ट्रेशन करना है। मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूं और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में देखो आपको वो कोर्स चूज करना पड़ेगा जो आपके पोस्ट के लिए एलिजिबल है, जो रिक्वायर्ड है। अब नर्सिंग ऑफिसर पोस्ट हो चुकी है GMCH में, तो आपको यहां से देखेगा, यहां से आपको क्या चूज करना पड़ेगा, यहां से आपको देखेगा, यहां पर नहीं दिखाई दे रहा, यहां पर नहीं दिखाई दे रहा, थोड़ा सा आप इसको स्क्रॉल डाउन करो, स्क्रॉल डाउन, स्क्रॉल अप करो या स्क्रॉल डाउन करो, आपको यहां पर कहीं ना कहीं मिल ही जाएगा। मैं थोड़ा स्क्रॉल अप करता हूं, ये देखिएगा आई IT literacy programme, यहां पर बात कर लेता हूं। अब देखिएगा यहां पर है सर ट्रिपल सी प्लस तीन नंबर जो लिखा हुआ आ रहा है ये क्या है, ट्रिपल सी प्लस, और आपको ट्रिपल सी प्लस पर ही क्या करना है, आवेदन करना है। तो मैं इसको क्लिक करता हूं, ट्रिपल सी प्लस के ऊपर क्लिक करते हुए मैं आगे बढ़ता हूं। जैसे मैं आगे बढ़ता हूं मेरे सामने एक पीडीएफ आती है कुछ, तो मैं इसको क्या करता हूं, अपलोड डॉक्यूमेंट, यहां पर कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं इस पीडीएफ में। ये पीडीएफ को देखते हुए ही आपको आवेदन करना है। यहां से भी आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। वैसे मैंने इस पीडीएफ पर काफी, यहां से डाउनलोड नहीं हो रही, मैं देखता हूं यहां से डाउनलोड नहीं हो रही है, यहां से डाउनलोड नहीं हो रही। देखो यहां से Step by step instruction for fill up triple C examination form, थोड़ा कुछ नेटवर्क इश्यू होगा इसलिए मेरे पीडीएफ डाउनलोड नहीं हो रही। वैसे मैंने इस पीडीएफ को ऑलरेडी पहले से डाउनलोड किया हुआ है, वो मैं आपको बता देता हूं। आपके अगर डाउनलोड नहीं हो रही तो मैं क्या करूंगा, इस पीडीएफ को लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से भी आप देख लीजिएगा। ये पीडीएफ थी जो मैं डाउनलोड करने की कोशिश कर रहा था और इसके हिसाब से आपको फॉर्म आवेदन करना है ट्रिपल सी प्लस के लिए आपके लिए। यहाँ थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। अभी महीना चल रहा है सितंबर और आप सितंबर महीने में अगर आवेदन करते हैं, देखिएगा यहां पर अगर आप सितंबर महीने में आप आवेदन करते हैं तो आपका एग्जाम कब होगा, एग्जामिनेशन मंथ आपने कब अप्लाई किया, सितंबर में। तो यहां देखिए tentative date of commencement of submission of online examination application, तो आपका एग्जाम कब होने, देखो <clears throat> अगर आप सितंबर में अप्लाई कर रहे हैं, है ना, और सितंबर में अप्लाई कर रहे हैं तो आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो कब हो जाना चाहिए सर, वो हो जाना चाहिए आपका जुलाई वन से लेकर जुलाई इकतीस के बीच में। ओके, इस तरह से है आपका। तो अब अगला अक्टूबर, अगस्त वन से अगस्त इकतीस। अब देखिएगा, अब यहां पर अपन बात अभी सितंबर की बात कर रहे हैं और आपका month of September, month of November, November सितंबर आपका अभी सितंबर, जुलाई, सितंबर, अगस्त, सितंबर, ये वाला अभी आपका क्या है सर, एग्जामिनेशन मंथ नवंबर होगा। आप रजिस्ट्रेशन अभी कर रहे हो तो सितंबर फर्स्ट से लेकर सितंबर 30 तक, अभी 20 सितंबर है, 22 सितंबर है, अभी इस प्रेजेंट टाइम में आप रजिस्ट्रेशन करते हो तो आपका जो एग्जाम वाला जो है डेट ऑफ एग्जाम वो कब आएगी, वो आएगी month of November. Is that clear? अभी आप सितंबर में अप्लाई कर रहे हो, यानी कि आपकी एग्जाम डेट कब आएगी, नवंबर में आपका एग्जाम हो जाएगा और एग्जाम आपका, अ, वैकेंसी आने से पहले आपको कर लेना है। अब अपन बात कर रहे हैं sir basic computer course BCC की नहीं कर रहे, ट्रिपल सी की नहीं कर रहे, मैं बात कर रहा हूं ट्रिपल सी प्लस की। ये आपको दिखाई दे रहा होगा ट्रिपल सी प्लस जो कोर्स है ये रहा, 126 आवर का है, टेंथ पास कोई भी कैंडिडेट वो कर सकता है। इसके अलावा NIELIT approved institutes permitted to conduct triple C plus course. Okay, is that clear? बाकी इससे आगे की चीज अपन आगे देखेंगे, जैसे जैसे अपन फॉर्म भरते हुए चलेंगे। यहां पर देखिएगा कुछ चीजें स्पेसिफिक, स्पेसिफिकली दी हुई है जिनका आपको ध्यान रखना है। फॉर्म अप्लाई करो तब आपको एक तो अपनी फोटो और सिग्नेचर का जो डायमेंशंस दिया हुआ है, जो भी इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, अगर आप इन, इन, इन इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग ही आपका फोटो अपलोड होगा, आपके सिग्नेचर अपलोड होंगे, तो गलती ना करें। जिस भी कंप्यूटर सेंटर से आप अप्लाई करो तो उसको बोल दो भैया इसका स्क्रीनशॉट ले जाओ आप, या फिर इस पीडीएफ को साथ लेकर जाओ, उनको बताओ कि जो फोटो आप जो अपलोड करोगे अपनी लेटेस्ट फोटो होनी चाहिए, size, dimension, digital size, DPI कितनी हो, टाइप कितना हो, लेटेस्ट फोटो हो, ओल्ड ना हो, व्हाइट बैकग्राउंड के साथ हो। यहां पूरी चीजें दी हुई है, सिक्स मंथ से पुरानी ज्यादा नहीं हो, व्हाइट बैकग्राउंड के साथ में हो, क्योंकि अगर आपने फोटो और सिग्नेचर स्पेसिफिकेशन के हिसाब से अपलोड नहीं किया तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है, ये ध्यान रखना। तो ये चीज ध्यान रखना। इसके अलावा सर सिग्नेचर का भी इन्होंने कुछ स्पेसिफिकेशन दिए हुए हैं। इसके अलावा आपके जो थंब इंप्रेशन लगेगा लेफ्ट साइड का, उसका भी कुछ स्पेसिफिकल चीज दी हुई है। साथ ही अगर आप देखिए गलत भर देते हैं, देखो क्या क्या चीज, please note that no request for correction in name, mother's name, father's name और फोटोग्राफ, सिग्नेचर, ऐसी कोई भी करेक्शन विंडो ओपन नहीं होगी जहां पर आप अगर एक बार गलती कर दी तो आपका वो करेक्ट हो जाए। चलो सर एक आगे इस पीडीएफ को अपन और देखते रहेंगे जहां जहां अपन को जरूरत पड़ेगी at the time of form filling. चलो मैं आ जाता हूं और मैं अपने भरने जा रहा हूं सर ट्रिपल सी प्लस का कोर्स। यहां पर पीडीएफ डाउनलोड नहीं हुई, कोई बात नहीं, मैंने आपको अलग से बता दिया और उस पीडीएफ का लिंक भी दे दूंगा मैं। अब अपन चलते हैं सर I agree, इस पर तो आपको डिक्लेरेशन करना है, घोषणा करना है कि मैं जो भी कर रहा हूं सही कर रहा हूं अपनी बेस्ट ऑफ नॉलेज में, और I agree and proceed पर क्लिक कर दोगे तो इस तरह से आपके सामने निलिट ट्रिपल सी प्लस के लिए रजिस्ट्रेशन का फॉर्म खुलकर सामने आ जाएगा और यहीं से आपको आवेदन करना है। ओके, तो यहीं से आपका क्या होगा सर, आवेदन होगा यहीं से, जहां से आप मैं बता रहा हूं आपको यहीं से। अब देखिएगा एक चीज जो आप GMCH एग्जाम की प्रिपरेशन करने जा रहे हो, है ना, मैं GMCH एग्जाम के बारे में आपको एक इंपॉर्टेंट सूचना दे देता हूं। जो बच्चे लगातार GMCH एग्जाम के लिए दिन रात लगे हुए हैं, जिनका सपना है कि मुझे मेरे घर के पास ही जॉब मिले, तो मिशन आई ने आपके सपने को साकार करने के लिए, आपकी मेहनत को परिणाम में बदलने के लिए एक बहुत अच्छी बुकलेट तैयार की है, जिसमें हमने 20 प्रैक्टिस सेट्स जो फ्रेम किए हैं, जो completely GMCH nursing officer exam का जो सिलेबस है, फंडामेंटल का ज्यादा वेटेज रहता है, एमएसएन ज्यादा रहता है। ठीक उसी तरह इस बुक में हमने क्या किया है, जो 20 मॉडल मॉडल पेपर सेट किए हैं, इनमें ज्यादातर क्वेश्चंस आपको फंडामेंटल एमएसएन देखने को मिलेंगे। जैसा कि GMCH का सिलेबस है, पुराने पेपर्स देखो आप, वो कैसे क्वेश्चंस पूछता है। मैंने देखा, मैंने एग्जाम भी दिया है, तो मैंने मेरे अनुभव से, हमने पूरी टीम ने ये आपके लिए 20 मॉडल पेपर अल्ट्रा वेटेज आपके लिए रहेंगे, डायरेक्टली क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। मेरा वादा है इस बात का। अगर नहीं भी मिले तो आपकी प्रैक्टिस इस तरह की हो जाएगी कि आप एग्जाम में आप 100% कॉन्फिडेंस के साथ में पेपर देखकर आओगे और आपका डेफिनेटली अच्छी रैंक के साथ सिलेक्शन होगा। 20 मॉडल पेपर है, इसके साथ साथ इसमें 4000 से लेकर 5000 तक के मॉडल की पॉइंट है। की पॉइंट्स है कौन से सर? आपके फास्ट रिवीजन के लिए। तो ये बुकलेट प्राइस लगभग इसकी 200-300 रुपए तक इसकी प्राइस आप आसानी से मिल जाएगी। आप कहोगे सर मैं इतना शॉर्ट में प्रिपरेशन नहीं करना चाहता, मुझे पूरा सिलेबस कवर करे, थ्योरी भी रहे, एमसीक्यूज भी रहे, सब कुछ रहे, तो उसके लिए आपके लिए देखिएगा ये तीन बुक का कॉम्बो सही रहेगा। तीन बुक का, एक, दो और तीन, इसमें कंप्लीट थ्योरी है। ये ग्रंथ है नर्सिंग का, क्या है सर? ग्रंथ है, इसमें कंप्लीट थ्योरी है जो आपके नॉर्सेट डीएसएसबी, पीजीआई, पीजीआई के एग्जाम्स में भी आपकी यही चलने वाली तीनों बुक्स। जब पीजीआई का एग्जाम आएगा तब आपके पीजीआई के लिए भी चलेगी। इसमें GMCH, PGI, NORCET, ESIC, RRB, DSSB पूरे पेपर्स है, जहां से आपको पैटर्न समझने में मिलेगा, साथ ही क्वेश्चन प्रैक्टिस करने में हेल्प मिलेगी। तो तीनों बुक आप आसानी से ऑर्डर कर सकते हैं। ऑर्डर करने के लिए आप हमारे हेल्पलाइन नंबर इस पर भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, या फिर हमारी वेबसाइट है Mission High publication dot com जो नीचे लाइन पर चल रही है, वहां से भी आप डायरेक्ट वेबसाइट विजिट करके ऑर्डर कर सकते हैं। बाकी सभी बुक्स अमेजोन फ्लिपकार्ट पर भी अवेलेबल है, लेकिन वहां थोड़ी प्राइस ज़्यादा लगेगी, तो आप उस हिसाब से देखें। ज़्यादा चीपेस्ट प्राइस में आपको सिर्फ और सिर्फ Mission High की वेबसाइट पर ही बुक्स मिलेगी। चलो सर, इस फॉर्म को यहां से मैं भरना शुरू करता हूं। यहां पर देखिएगा जो चीजें हैं ऊपर क्लियर लिखी हुई है, आपको कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहां देखिएगा फुल नेम भरना, आपका माता पिता का नाम भरना है, इसके साथ साथ डेट ऑफ बर्थ भरनी है, आपका कैटेगरी वेबसाइट भरना है, इसके अलावा फोन कोड, मोबाइल नंबर आ गया, ईमेल आईडी, आपका एड्रेस हो गया। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट चीज है यहां पर है वो क्या है वो मैं बता दूं आपको। इसके बाद में सेलेक्ट एक्रेडिटेड इंस्टीट्यूट से एग्जामिनेशन डिटेल्स, जहां से आपने एग्जामिनेशन डिटेल्स एग्जामिनेशन आपका किया हुआ है पहले का कुछ भी जो इंस्टीट्यूट है जहां से आप पहले ट्वेल्थ की टेंथ की वो डिटेल आपको फिल करनी है। इसके लिए परीक्षा केंद्र देखिएगा यहां पर एक चीज दी हुई है आपको एग्जामिनेशन सेंटर, और एग्जामिनेशन सेंटर के लिए आप अपने नियर बाई अपने स्टेट में या अपनी सिटी में एग्जाम सेंटर ले सकते हैं। जैसे कि आप जयपुर से हैं तो जयपुर भी आपको सेंटर मिल जाएगा, अगर आप पटियाला से हो, पंजाब, हरियाणा, बठिंडा से हो तो वहां पर भी आपको सेंटर मिल जाएगा। यहां पर आपको अपना स्टेट भरना है, एग्जाम नेम भरना है, स्टेट आगे आपका।
अब देखिएगा, एक चीज है यहाँ पर, एक चीज जो समझनी होगी किस परीक्षा के लिए आवेदन किया। यहाँ पर एक पॉइंट है, ये समझना अच्छे से कि किस परीक्षा के लिए आवेदन किया। यहाँ अगर आप सिलेक्ट एग्जामिनेशन साइकिल सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, देखिएगा आपको एवरी मंथ एग्जाम साइकिल करना पड़ेगा। सिलेक्ट एग्जाम नेम नवंबर 24 आ जाएगा यहाँ पर, है ना। इसके बाद में आता है आपका जो, देखो यहाँ पर आपको ध्यान से वो बढ़ना है कि अप्लाइड एज, तो यहाँ पर आप जो भी स्टेट से हो, आप जिस भी स्टेट से आवेदन कर रहे हैं, ऑल इंडिया के किसी भी स्टेट से आप अपने घर बैठे नियर बाई सेंटर पर ट्रिपल सी प्लस कर सकते हैं। यहाँ पर आप अपना जो भी स्टेट वो सिलेक्ट कर लो, मैंने राजस्थान सेलेक्ट कर लिया। अब राजस्थान या आपने पंजाब से हो पंजाब, या हिमाचल से हो हिमाचल। उसके बाद में आप जो भी अपने नियर बाई सेंटर लेना चाहते हो, किसके लिए, एग्जाम के लिए, स्टडी सेंटर जहां पर आपका पढ़ाई हो सके, कंप्यूटर का, तो ये बहुत सारे सेंटर्स इस तरह से आएंगे। तो यहां से आपको वो सेंटर सेलेक्ट कर लेना। मैं राजस्थान से हूं, मैंने जयपुर से अप्लाई कर रहा हूं, इस तरह से सेंटर आ गया। इसके बाद में मंथ ऑफ साइकिल का दे रहा तो एवरी मंथ एग्जाम होता है। अगर आप अभी एग्जाम अब अप्लाई करते हैं तो नवंबर में आपका एग्जाम होगा। इसके अलावा नवंबर चौबीस ये फीस आपको पे करनी है आगे चल के, और आपको दो एग्जामिनेशन सेंटर के ऑप्शन मिलेंगे, दोनों आप यहां से चूज कर सकते हैं। इसके बाद में देखो सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज है वो क्या है सर, यहां पर यहां पर एक चीज है जिसमें आप परेशानी का सामना करना पड़ सकता है आपको सर, वो क्या है वो भी बता दो हमारे को। तो वो क्या है सर, आधार कार्ड तो आप अपने डाल दोगे, ठीक है। एक है सर अपार आईडी, अपार आईडी आपके पास नहीं है तो आपको इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके जनरेट करना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपको कहां पर जाएगा, एक बार कोड दिखाई देगा। तो बार कोड पर आपको अपना मोबाइल के गूगल क्रोम में जाना है, वहां से स्कैनिंग का ऑप्शन आता है, उस ऑप्शन से क्लिक करके आपको बार कोड स्कैन करना है। जैसे ही स्कैन करोगे क्या आएगा, एक डीजी लॉकर, क्या आएगा, डीजी लॉकर आएगा। उसमें आपको उस डीजी लॉकर के ऊपर क्लिक करके पहले तो इस डीजी लॉकर को ऐप को इंस्टॉल कर लेना है और इसको आपको रजिस्टर कर लेना है, अपनी डिटेल्स डालना है, आधार वेरिफिकेशन होगा, आपकी डिटेल्स डालते ही ये गवर्नमेंट अप्रूव्ड ऐप है जहां पर आप अपने जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो सेव रख सकते हैं। इसमें लॉगिन होने के बाद में आपको उसके सर्च बॉक्स में क्या सर्च करोगे, उसके सर्च बॉक्स में अपार आईडी सर्च करोगे। क्या करोगे sir, A double P A R, APAAR search करोगे। जैसे अपार सर्च किया आप उसमें अपनी डिटेल्स डालना, उसमें अपनी डिटेल्स कुछ भी डाल देना, यूं जो इंस्टीट्यूट का नाम वगैरह मांगे उसमें आप कहां से पढ़ाई किए हो, उसके एक सर्चिंग में अगर आपका इंस्टीट्यूट आ रहा तो ठीक है, नहीं तो आप एक्स वाई जेड कुछ भी आपका नियर बाई इंस्टीट्यूट राजस्थान से हो तो राजस्थान में कोई भी इंस्टीट्यूट उसमें डालकर आप at least APAAR ID generate कर लो। वहां से आपकी अपार आईडी जनरेट हो जाएगी और वो आईडी नंबर जो आएंगे वहां पर उन आईडी नंबर को ही आपको इस कॉलम में फिल करना है। इसके बाद में आगे का प्रोसेस आपको करना पड़ेगा। और आगे का प्रोसेस क्या है सर, आगे का आपका फोटो अपलोड करनी है। फोटो के लिए पूरा इंस्ट्रक्शंस ये यहां पर भी दिया हुआ है, पूरा ये पूरा इंस्ट्रक्शन, और मैंने पहले आपको पीडीएफ में बताया था, उसको देखते हुए ही फॉर्म फिल करना है।
एक सूत भी अगर आपकी फोटो का डायमेंशन, हाइट, विड्थ या फिर उसका डिजिटल साइज पिक्स केबी में ऊपर नीचे हुआ तो आप फोटो या साइन या थंब अपलोड नहीं कर पाओगे, तो किसी जानकार अच्छे कंप्यूटर वाले से ही Form भरवाएं, ठीक है। तो ये होने के बाद में जैसे ही आपका फोटो अपलोड होएगा, यहां पर आपका फोटो शो हो जाएगा, यहां पर आपका फोटो, यहां पर आपका साइन शो हो जाएगा और यहां पर आपका थंब वाला जो इंप्रेशन है वो शो हो जाएगा। जैसे ही ऐसा हो तो आप एक बार और वापस स्क्रॉल अप करके पूरा Form चेक कर लें कि कहीं मेरे नाम में, फादर्स नेम में, मदर्स नेम या डेट ऑफ बर्थ में कहीं गड़बड़ तो नहीं हुई है। ओके, ये होने के बाद में फिर आपको क्या करना है, नीचे ये जो कैप्चा दिखा हुआ है वो डालना है, डिक्लेरेशन पर क्लिक करना है, फाइनल यहां से इसको सबमिट कर देना है। आगे का स्टेप मैं बता देता हूं। सबमिट करने के बाद में आपका पूरा Form वापस रिव्यू होगा, उसको देखना, फिर आपको फाइनल सबमिट का ऑप्शन मिलेगा। क्या मिलेगा, मैं क्या बोल रहा हूं, जैसे आप अपना Form देखोगे फाइनल सबमिट का ऑप्शन मिलेगा। फाइनल सबमिट के बटन के ऊपर आपको क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे ही उसके ऊपर क्लिक करोगे आपके पास आगे पेमेंट का ऑप्शन आएगा और पेमेंट आपसे कितना मांग रहा है, निलिट वाला कितना मांग रहा है, आपसे पेमेंट मांग रहा है लगभग लगभग 531 और कुछ जीएसटी वगैरह मिलाकर ये पेमेंट आपसे लगभग लगभग 590 रुपीज में आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। आपको जो भी सेंटर मिला है उस पर आपको पढ़ाई करने जाना पड़ेगा, अगर आप जाते हो तो, नहीं जाते हो तो भी वो इंस्टीट्यूट जिम्मेदार है। उसके बाद में दो महीने बाद में आपका एग्जाम होगा, सर्टिफिकेट आ जाएगा। दूसरी चीज, अगर आपने इसमें रजिस्ट्रेशन कर दिया, आपका Form भर दिया यहां पर निलिट की वेबसाइट पर, और आज आपने सपोज करो वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन किया, कल अगर जीएमसी का रिक्रूटमेंट आ जाता है तो आप एलिजिबल हो। रिक्रूटमेंट आने के बाद में वेबसाइट सर्च मत करना, पहले ही करना है जो भी करना है, Form भरना है वो, ठीक है। तो कंफ्यूजन नहीं रहे, पहले ले लो एडमिशन, कभी भी वैकेंसी आए GMCH का, अगर आप पंजाब, हिमाचल, उन, उन स्टेट से, उत्तराखंड से जो आपके पास में GMCH इंस्टीट्यूट पड़ता है बहुत अच्छी सिटी में, तो आपका ड्रीम गोल हो, होगा शायद GMCH, और नहीं है तो भी ड्रीम गोल बना लो। उससे पहले आपको CCC+ में एडमिशन लेकर एसेंशियल क्वालिफिकेशन के लिए तो एलिजिबल होना ही पड़ेगा। बाकी आपकी मेहनत को चार चांद लगाने के लिए तो हम प्रयास कर ही रहे हैं ना, और प्रयास कर रहे हैं तो आपको इस प्रयासों पर खरा भी उतरना है। ये आपके लिए मैंने बुक्स सजेस्ट कर रहा हूं जिनके थ्रू आप घर से ही तैयारी कर सकते हैं। साथ ही हमारा आप ऑनलाइन बैच ज्वाइन कर सकते हैं। ऑनलाइन बैच अगर आप हमारा ज्वाइन करते हैं, जो कि हम नॉरसेट के लिए फाउंडेशन बैच चला रहे हैं, उसी बैच में आप इनरोल हो जाएं, वहां से आपका पूरा स्टडी चालू हो जाएगा। जब भी वैकेंसी आए आपकी पहले से ही पूरी तैयारी रहेगी, तैयारी रहेगी तो आपका सिलेक्शन होने के चांसेस भी काफी गुना बढ़ जाएंगे। बाकी हमारे हेल्पलाइन नंबर आपको दिए हुए हैं यहाँ पर, ये तो यहाँ पर भी आप कॉल या व्हाट्सएप मैसेज करके हमारे से कुछ भी इंक्वायरी कर सकते हैं, ठीक है। बैच ज्वाइन करने के लिए, ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन करने के लिए या आप प्रीवियस ईयर पेपर डाउनलोड करने के लिए जीएमसी पीजीआई वगैरह के, आप हमारा ऐप डाउनलोड कर लें। और ऐप का नाम क्या है, Mission High Nursing Notes, आप ये सर्च कर लो गूगल प्ले स्टोर पर, वहां से आसानी से मिल जाएगा। बाकी बुक ऑर्डर करने के लिए आप हमारा वेबसाइट विजिट कर सकते हैं, अमेजोन फ्लिपकार्ट पर भी है, या ये जो मोटे मोटे नंबरों में नंबर दिए हुए हैं ना, यहां पर कॉन्टेक्ट करके भी आप किसी भी तरह की गाइडेंस हेल्पलाइन ले सकते हैं। क्या?
क्या अब आपके डाउट क्लियर हुए? एक बार मेरे को आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओगे कि आज के इस सेशन से आपके क्या CCC+ course में एप्लीकेशन लेने के लिए आपके कोई डाउट है किसी भी तरह के, तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें। मैं आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। बाकी प्रिपरेशन शुरू कर देनी है, वेट नहीं करना वैकेंसी का। वैकेंसी आएगी आपको 15 दिन का टाइम नहीं मिलेगा तैयारी करने का। तैयारी अभी से करनी है। तैयारी करने के लिए कितनी अच्छी अच्छी बुक्स आपको मैं सजेस्ट कर रहा हूं, तो फटाफट बुक्स ऑर्डर कर सकते हैं। किसी भी इंक्वायरी के लिए आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं। आशा और उम्मीद करता हूं कि आज आपके पूरे डाउट्स क्लियर हुए होंगे। चलो फिर आप नए नेक्स्ट वीडियो मिलूंगा कुछ और नया लेकर आपके लिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thank you so much.